आपका स्वावत है आज की कुछ आहम खबरों पर आएए डाब के एक नज़ा है कॉंग्रेस नेतर राहूल गांधी ने कहा है कि जातिगत जनगर्णा देश के लिए एक्सरे जैसा है उन्होंने कहा जातिगत जनगर्णा से पता चलेगा कि किस की कितनी आबादी है और उससे पता लगेगा कि किस के पास हिंदुस्तान का धन है X-ray के बाद हम सचमुच में गरीब लोगों की भागीदारी दे पाएंगे और हिंदुस्तान की प्रगती में ये बिलकुल नया चेप्टर लिखा जाएगा राजस्थान के CM अशोग गहलोत ने कहा है कि मैं CM पर छोड़ना चाहता हूँ लेकिन यह पद मुझे नहीं छोड़ रहा और शायद छोड़ेगा भी नहीं उन्होंने कहा कि कुछ तो कारण होंगे ही कि सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी मुझे बार-बार CM बना रहे हैं गहलोत में PM नरेंदर मोधी पर भी निशाना साधा बोले मोधी कहते हैं कि मैं गहलोत से बड़ा इमांदार हूँ लेकिन मैं उनको कहना चाहता हूँ कि मैं मोधी से बड़ा फकीर हूँ इसराइल हमास संगर्स पर शरत पवार के बयान को लेकर असम के मुख्य मंतरी हिमंत विश्वा सर्मा ने उन पर तंज कसा है उन्होंने कहा मुझे लगता है कि शरत पवार जी सुप्रिया मैडम को घजा में हमास के लिए लड़ने के लिए भेजेंगे बता दें कि NCP परमुख पवार ने हमास इज्राइल संगर्स पर पियम मोधी के बयान पर टिपन ने की थी उन्होंने कहा था कि ऐसा लगता है कि विदेश मंत्राले ने जो बयान दिया है पियम मोधी का रुख इससे इतर परतीत होता है पुर परधान मंत्री और जनता दल सेकुलर के नेता HD देवेगोडा ने गुरुवार को CM इबराहीम को पाटी से निश्कासित कर दिया है CM इबराहीम GDS की करनाटक इकाई के अध्यक्ष थे वे देवेगोडा सरकार में केंद्रिय मंत्री भी रहे थे CM इबराहीम ने करनाटक के JDS और भारती जनतापाटी के गटबंधन का विरोध किया था दिल्ली हाई कोट ने कहा है कि Prevention of Money Laundering Act यानी PMLA की धारा 50 के तहट ED को किसी वेक्ति को गिरफतार करने का अधिकार नहीं है कोट ने कहा कि PMLA की धारा 50 के तहट किसी वेक्ति को समन जारी करने डोकुमेंट्स की जांच करने और बयान दर्ज करने का अधिकार है जिसका अधिकार किसी भी सिविल कोट को होता है लेकिन गिरफतारी का नहीं न्यूस क्लिक के फाउंडर और एडिटर इंचीप परबीर पुरकायस्त और HR हेड अमिच चक्रवर्ती की आचिका पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोट ने गुरुवार को दिल्ली पुलिस को नोटिस जारी कर अपना पक्च रखने के लिए कहा है प्रबीर पुरकायस्त और अमिच चक्रवर्ती ने UAPA कानून के तहत अपनी गिरफतारी को सुप्रीम कोट में चुनवती दी है जारखन के पुर्व मुख मंत्री रगुवर्दास को ओडिशा का और तेलंगाना के बीजेपी नेता इंद्र सेन रेडी नल्लू को त्रिपुरा कले राटपाल के रूप में नियुक्त किया गया है राष्ट पती भावन की ओर से देर राज जारी किये गए एक बयान में ये जानकारी दी गई लगुवर्दास इस समय बीजेपी के राष्टिय उपाध्यक्ष हैं उन्होंने जारखन के पहले गैरादिवासी मुख मंत्री के रूप में साल 2014 से 2019 तक काम किया था पाकिस्तान की एक अदालत ने पुरूप परधान मंत्री नवाज शरीफ को प्रोटेक्टिब बेल देने का फैसला सुनाया है यानि अगले हपका होने वाली अदालती सुनवाई से पहले उन्हें गिरफतार नहीं किया जा सकता अदालत का ये फैसला लंदन में आत्म निर्वासन में रह रहे नवाज शरीफ की 21 अक्टूबर को वतन वापसी से पहले आया है गाजा के अस्पताल में हुए विस्पोट पर फलिस्तीनी सरकार लगातार इसराईल पर आरोप लगा रही है इस बीच अमेरिका ने इसराईल का पक्छ लिया है वाइट हाउस का कहना है कि गाजा अस्पताल विस्पोट के लिए इसराईल जिम्मेदार नहीं है वाइट हाउस ने खोफिया तस्वीरों और सूत्रों से मिली सूचनाओं के आधार पर कहा कि जात से संकेत मिला है कि विस्फोर्ट के लिए इजराइल जिम्मेदार नहीं है रूस के विदेश मंतरी सरगेई लावरोव ने उत्तर कोरिया की विदेश मंतरी चोई सोन हुई से मुलाकात की उत्तर कोरिया के दोरे पर गए लावरोव ने युक्रेन के खिलाफ युद में रूस का साथ देने के लिए उत्तर कोरिया का शुक्रिया अदा किया लावरोर ने बताया कि उनकी यह यात्रा उत्तर कोरिया के सिर्ष नेता किम जोंग उन और रूस के राष्टपती ब्लादी मिर पुतिन के बीच बैठक में बनी सहमतियों को आगे ले जाने के बारे में हैं